नमस्कार दोस्तों, मैं ब्रजेश, मेरे YouTube channel vidhyadan पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम करेंगे अपना railway group d के लिए जो हमारा practice set नंबर है 21। अभी तक कुछ समस्याओं, कुछ घर में समस्याओं की वजह से मैं कंटिन्यू वीडियो नहीं बना पा रहा था, लेकिन अब हम इनको फिर से कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और अपनी तैयारी को जारी रखा होगा। तो शुरू करते हैं आज के जो, अ, railway group d और एनटीपीसी के लिए हम साइंस कर रहे हैं उसके साथ। तो हमारा पहला सवाल है, एक छवि जो स्क्रीन पर प्राप्त नहीं की जा सकती है उसे कहा जाता है, यानी जो, जो चित्र स्क्रीन पर नहीं बनाए जा सकते हैं उनको क्या कहते हैं? तो वे आभासी छवि होती है, जिनको स्क्रीन पर नहीं बनाया जा सकता है ऐसी छवि को आभासी छवि कहा जाता है। यानी इसका सही आंसर होता है ऑप्शन नंबर 2। इतना याद रखें कि जो चीजें स्क्रीन पर नहीं प्राप्त हो सकती हैं उनको कहा जाता है आभासी चित्र। नेक्स्ट सवाल है हमारा, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी में सेबी एक स्वायत्त निकाय कब बना था? सेबी स्वायत्त निकाय कब बना था ये बताना है आपको। बहुत ध्यान रखें आप, इसने ये नहीं पूछा कि सेबी की स्थापना कब की गई थी। अगर सेबी की स्थापना उसने पूछा होता तो आप बताते 1998। सेबी की स्थापना 1988 में हुई, परंतु यह एक स्वायत्त निकाय बना 1992 में, इसलिए इस प्रश्न का सही आंसर होगा 1992। बहुत ध्यान रखें इस बात को। इसकी स्थापना की गई 1988 में, परंतु ये स्वायत्त निकाय, ये सरकारी निकाय कब बना 1992 के अंदर। तो इस सवाल में यही पूछा गया था कि बताएँ यह सरकारी निकाय कब बना, यानी स्वायत्त निकाय कब बना था। चलो कमेंट करके मुझे बताओ आप कि सेबी का मुख्यालय कहाँ पे है, सेबी का मुख्यालय कहाँ पर है ये बताएँ आप कि सेबी का मुख्यालय कहाँ पर है, कमेंट में बताएँ। आगे मैं बहुत अच्छे सवाल मैंने आज सेट किए हैं उनको भी करवाऊंगा, तो आगे बढ़ते रहें। अगला सवाल हमारा है, अगला सवाल है, अगला सवाल है ऑपरेशन समुद्र सेतु 2 आईएनएस जलाश्व मई 2021 में किस बंदरगाह पर पहुंचा था? जो आईएनएस जलाश्व था ये किस बंदरगाह पर 2021 मई में पहुंचा था ये बताना है आपको। समुद्र सेतु ऑपरेशन जो चलाया गया था, तो याद रखें ऑपरेशन समुद्र सेतु 2 में आईएस, आईएनएस जो जलाश्व था वो पहुंचा था विशाखापट्टनम में, यानी इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन 4, विशाखापट्टनम में आईएनएस जलाश्व पहुंचा था।
जो चेन्नई बंदरगाह है ये तमिलनाडु के अंदर है। यह कृत्रिम बंदरगाह है। याद रखना कि चेन्नई बंदरगाह कैसा बंदरगाह है? कृत्रिम बंदरगाह। वहीं जो कोची बंदरगाह है ये वेम्बनाड झील में स्थित है। ध्यान रखना, पूछा जाता है कि कौन सा बंदरगाह झील में स्थित है, तो वो बंदरगाह हो गया कोची बंदरगाह। कोची बंदरगाह कहाँ पर है? वेम्बनाड झील में स्थित है। वहीं जो एन्नौर बंदरगाह है तमिलनाडु में है। यह भारत का पहला प्राइवेट बंदरगाह है। याद रखना कि भारत का पहला प्राइवेट बंदरगाह कौन सा है? एन्नोर बंदरगाह, जो कि कहाँ पर है? तमिलनाडु के अंदर। और याद रखें कि कुछ बातों को और, जैसे कि जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी अभी जो कोलकाता बंदरगाह था उसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया था? श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह। याद रखें बंगाल के अंदर जो कोलकाता बंदरगाह था उसका नाम क्या बदलकर कर दिया गया? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। वैसे ही कांडला बंदरगाह गुजरात के अंदर है और इसका नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह कर दिया गया था, ये भी याद रखें आप। मंगलौर बंदरगाह कर्नाटक के अंदर है। मार्मा गोवा बंदरगाह गोवा के अंदर है और यह जुआली नदी के मुहाने पर स्थित है। इन सब बातों को याद रखें। और एक बात और कि जो भारत का भारत का जो सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है वो भारत का जो सबसे बड़ा प्रा, प्राकृतिक बंदरगाह है वो कौन सा है? तो वो है बम्बई का मुंबई पोस्ट, मुंबई पोर्ट ट्रस्ट जो है वो सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, ये भी आप याद रखें। पारादीप कहाँ पर है? उड़ीसा के अंदर। तूतीकोरिन कहाँ पर है? तमिलनाडु के अंदर। तो इस सवाल से मैंने आपको 20 से 25 सवाल तैयार करवाए, आपको पता होना चाहिए कहाँ पर कौन सा बंदरगाह है। इतनी बातें कम से कम आप ध्यान रखें। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पुष्प पादप के मादा भाग का निर्माण करता है? पादप के मादा भाग का निर्माण यानी कि प्लांट जो पुष्प होता है उसका मादा हिस्सा कौन होता है, ये बताना है आपको। तो जो बच्चे क्लास में पढ़ते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि मादा भाग कौन सा है। तो आपको मैंने बताया था कि ये पॉइंट होता है अंडाशय, ये बीच वाला हिस्सा वर्तिका और ये किनारे वाला हिस्सा वर्तिकाग्र कहलाता है। यानी अगर सही से देखा जाए तो पता लगेगा कि जो मादा पुष्प का भाग होता है उसे कहते हैं वर्तिकाग्र, अंडाशय और वर्तिका। वर्तिकाग्र, अंडाशय और वर्तिका जो पुष्प के मादा हिस्से होते हैं ये कहलाते हैं। इतना ध्यान रखना, वर्तिकाग्र, अंडाशय और वर्तिका। चलो कमेंट में लिख के मुझे बताओ आप कि जो नर भाग होता है, पुष्प का नर भाग, उसके कौन-कौन से हिस्से होते हैं, अंग होते हैं, ये बताना कमेंट में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो इतना आप इस वाले से याद रखें। नेक्स्ट सवाल है, धात्विक ऑक्साइड प्रकृति में होते हैं, जो धातुएं होती हैं उनके ऑक्साइड जो होते हैं वो किस प्रकृति के होते हैं? उदासीन, अम्लीय, क्षारीय या उभयधर्मी। तो याद रखें कि जो धातुएं होती हैं वो क्षारीय प्रकृति की होती हैं, यानी आंसर नंबर सही हो गया इसका तीन, क्षारीय प्रकृति की होती हैं धात्विक ऑक्साइड। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में पूछा गया आपसे, निम्नलिखित में से किसने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? बीएचयू की स्थापना किसने की थी ये बताना है आपको। तो सबको पता है कि बीएचयू की स्थापना किसने की थी, तो की थी मदन मोहन मालवीय, यानी ऑप्शन नंबर फोर, मदन मोहन मालवीय ने स्थापना की थी किसकी? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के। इतने को याद विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना 1916 में प्रभु नारायण सिंह, रामेश्वर सिंह, मनमोहन, मदन मोहन सिंह, सुंदरलाल एवं एनी बेसेंट ने मिलकर की थी। इसका पुराना नाम था सेंट्रल हिंदू कॉलेज। इतनी बात को ध्यान रखिए। महा और एक बात और रखें महा मदन, मदन मोहन मालवीय से कि भारत धर्म मंडल की स्थापना मदन मोहन मालवीय ने अठारह सौ सतासी के अंदर की थी। उन्होंने 1915 में हिंदू महासभा की भी स्थापना की थी। कम से कम इतनी बातों को ध्यान रखिए कि हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में मदन मोहन मालवीय ने की थी और भारत धर्म मंडल की स्थापना भी अठारह सौ सतासी में मदन मोहन मालवीय ने की थी। बनारस यूनिवर्सिटी की स्थापना 1916 में की गई थी और इसकी सबसे इंपॉर्टेंट सदस्य थी एनी बेसेंट। तो इतनी बातों को कम से कम इस सवाल से ध्यान रखें। अगला सवाल हम करते हैं। अगले सवाल में आपसे पूछा गया है, मानव शरीर में पाई जाने वाली स्टेपीज या स्टेपस नामक सबसे छोटी हड्डी कहाँ होती है? तो सबसे छोटी हड्डी कहाँ पे पाई जाती है ये बताना है आपको। तो इतना नॉर्मल तो आपको पता है कि सबसे जो छोटी हड्डी होती है वो कान में पाई जाती है, लेकिन कान में कहाँ पाई जाती है तो याद रखें कान का जो मध्य वाला हिस्सा है, मध्य, कान के मध्य हिस्से में पाई जाती है मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज। चलो ये बताओ आप तुरंत कमेंट करके कि मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? सबसे छोटी तो पता होगी कान की स्टेपीज हड्डी, बताइए सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है। चलते नेक्स्ट सवाल में। तो हमारा अगला सवाल क्या हो गया, ये है, ये अगस्त दो हजार, चौबीस अगस्त 2021 से शुरू होने वाले टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारतीय ध्वजवाहक का नामित किया गया था। यानी टोक्यो पैरा ओलंपिक जो हुए थे 24 अगस्त से शुरू हुए थे, इसमें ध्वजवाहक कौन था ये बताना है आपको। ध्वजवाहक कौन था, ये आपका होमवर्क है। आप मुझे होमवर्क में बताएं, होमवर्क मतलब कमेंट में तुरंत लिखें कि बताइए ओलंप जो पैरा ओलंपिक है इसमें ध्वजवाहक कौन था और जो ओलंपिक थे उसमें ध्वजवाहक था, दोनों का लिखना है। तुरंत आप लिख के बताएं कि पैरा ओलंपिक और ओलंपिक दोनों में ध्वजवाहक भारत की ओर से कौन था। समझ गए आप? अगर किसी को समझते हैं या किसी से पढ़ते हैं तो वो जो बोलता है आप उसको करना चाहिए, यही आपकी सबसे बड़ी मेहनत की पहचान होती है, तभी आप अच्छा सीख पाएंगे। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
तो हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है जो कोशिका विभाजन में सहायता करता है? कोशिका विभाजन में कौन सा हार्मोन सहायता करता है? तो याद रखें, तो कोशिका विभाजन में जो हार्मोन सहायता करता है उसका नाम है साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन यानी ऑप्शन नंबर क्या हो गया सही? ऑप्शन नंबर तीन इसका है सही आंसर। साइटोकाइनिन जो होता है वो कोशिका विभाजन में सहायता करता है। नेक्स्ट सवाल, क्या होता है जब साबुन के बुलबुले पर, क्या होता है जब साबुन के बुलबुले पर कुछ आवेश लगा दिया जाए, यानी जब साबुन का बुलबुला हो उस पर कुछ करंट आ जाए तो क्या हो जाए? सिंपल है कि बुलबुला थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। बुलबुला क्या हो जाता है? बड़ा। तो बड़ा होने का मतलब है उस बुलबुले की त्रिज्या बढ़ जाती है। यानी सही आंसर क्या हो गया इसका? सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। जब साबुन के बुलबुले में कुछ चार्ज या आवेश लगाया जाता है तो बुलबुले का आकार बढ़ जाता है, यानी त्रिज्या इसकी बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर हो गया ऑप्शन नंबर वन। अब नेक्स्ट सवाल को करते हैं। नेक्स्ट सवाल है हमारा, भारत ने जून 2021 में किस राज्य से यूनाइटेड किंगडम को भौगोलिक जीआई, भौगोलिक संकेतक यानी जीआई संकेतक जरदालू आमों की पहली खेप भेजी थी? यानी भारत ने कौन से राज्य के जरदालू आम को यूनाइटेड किंगडम भेजा था जिसकी पहली खेप भेजी गई थी, ये बताना है आपको। तो यूनाइटेड किंगडम को पहली जरदालू आम की खेप कहाँ भेजी गई है? तो याद रखें जीआई टैग मिला है जरदालू आम का, और जरदालू आम कहाँ पर पाया जाता है? बिहार में। यानी इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर वन, बिहार का है जरदालू आम। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में आते हैं, कोशिका भित्ति वाले सबसे छोटे जीव कौन सा है? यानी सबसे छोटा जो कोशिका भित्ति होती है वो कौन से जीव में पाई जाती है, ये बताएं आप। तो याद रखें सबसे जो छोटी कोशिका होती है उसका नाम होता है माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका होती है और यह कोशिका पाई जाती है बैक्टीरिया के अंदर। यानी इसका सही आंसर क्या हो गया? Option number two. Option number two बताता है कि सबसे छोटी कोशिका कौन से जीव में पाई जाती है? माइक्रो, माइकोप्लाज्मा, जो कि बैक्टीरिया के अंदर पाई जाती है। तो ये सवाल याद रखें। अगला सवाल, अगले सवाल में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में सूक्ष्म पोषक तत्व माना जाता है? कौन सा चीज है जो पौधों में सूक्ष्म पोषक तत्व माना जाता है, ये बताना है आपको।
यानी सूक्ष्म का मतलब कुछ एलिमेंट की जरूरत पौधों को ज़्यादा होती है, कुछ को कम होती है। तो कौन सी चीज़ है जिसको कम मात्रा में जरूरत होती है? तो याद रखें जिंक। जिंक माइक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट है। पौधों को सूक्ष्म रूप से किसकी जरूरत होती है? जिंक की। जिंक की सूक्ष्म रूप से जरूरत होती है। बाकी जो है इसमें, इनमें ज़्यादा मात्रा में जरूरत होती है। तो याद रखें कि पौधों में सूक्ष्म पोषक तत्व क्या माना जाता है? जिंक। यानी ऑप्शन इसका सही हो गया ऑप्शन देखें। पौधों में दो तरह की चीजों की जरूरत होती है, एक को कहते हैं माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट और एक होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट। यानी माइक्रो का मतलब जो ज्यादा मात्रा में जरूरत हो और माइक्रो का मतलब जो कम मात्रा में जरूरत हो। इसको नोट्स बना के अच्छे से याद कर लें कि कौन से तत्वों की जरूरत, एलिमेंट की जरूरत पौधों को ज़्यादा होती है। तो कार्बन की ज़्यादा मात्रा में जरूरत होती है, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium और मैग्नीशियम, इन सभी की ज़्यादा मात्रा में जरूरत होती है, इसीलिए इनको कहा जाता है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। जिन तत्वों की ज़्यादा मात्रा में जरूरत है उन्हें मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहते हैं, जिसमें carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium और मैग्नीशियम आते हैं। वहीं जिन तत्वों की मात्रा कम मात्रा में, जिन तत्वों की जरूरत होती है कम मात्रा में, उनको कहा जाता है माइक्रो। माइक्रो का मतलब होता है छोटा या कम। तो याद रखें कि माइक्रो में कौन, कौन किसको जरूरत होती है माइक्रो चीजों में? तो देखो माइक्रो चीजें होती लोहा, पौधों को बहुत कम मात्रा में लोहे की जरूरत होती है। लोहा, मैग्नीज, तांबा, मोलिब्डेनम, जस्ता, बोरान, क्लोरीन, निकिल, ये कम मात्रा में इनकी जरूरत होती है। तो याद रखें माइक्रोन्यूट्रिएंट कौन है? लोहा, manganese, copper, molybdenum, zinc, boron, chlorine और निकिल, इनको कम मात्रा में जरूरत होती है। वहीं पर वहीं पर जो carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, magnesium, calcium, ये इनकी मात्रा में ज़्यादा जरूरत होती है। तो इतनी बातों को खूब अच्छे से ध्यान रखें। मैथ साइंस आपको बहुत ही अहम हिस्सा होता है railway group d के लिए, जिसमें साइंस का 25 नंबर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। नेक्स्ट सवाल को हम करते हैं। नेक्स्ट सवाल में पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस समुद्र में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है? नमक की सबसे मात्रा, सबसे ज्यादा मात्रा किस समुद्र में पाई जाती है? तो याद रखें, इसीलिए इसे कहा जाता है मृत सागर। मृत सागर क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा नमक की मात्रा है कि इसमें कोई जीव नहीं पाया जाता है। इतना ज़्यादा डेंसिटी है इसमें नमक की कि कोई जीव नहीं पाया जाता, इसलिए इसको कहा जाता है मृत सागर। तो याद रखें इसका सही आंसर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर फोर है इसका सही आंसर। नेक्स्ट सवाल को कर लेते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट सवाल है, ये निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में इस्तेमाल किया जाता है? ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में इसमें से किसका इस्तेमाल किया जाता है? ये सवाल मैंने आपको दिया होमवर्क। आसान सा सवाल है, इसीलिए मैंने आपको दिया कि ब्लैक एंड व्हाइट में आपने सुना होगा कि फोटो का पानी होता था जिससे फोटो धुले जाते थे, तो इसमें से कौन है? Sodium chloride, calcium hydroxide, calcium nitrate या सिल्वर ब्रोमाइड। फोटोग्राफी में इसमें से किसका प्रयोग किया जाता है, ये आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएं। और वीडियो शुरू से अंत तक देखा करें। वीडियो को अपना चैनल है, आप ही का चैनल है, आपको मदद मिलेगी अगर चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेंगे तो ज़्यादा मुझे सहूलियत मिलेगी। नेक्स्ट सवाल है हमारा, अगला सवाल, अगला सवाल है, जुलाई 2021 में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ किसने ली है? उत्तराखंड का मुख्यमंत्री कौन है ये बताना है आपको। तो बिल्कुल आसान सा सवाल पूछ लिया इसने। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी। पुष्कर सिंह धामी कौन है, कहाँ के मुख्यमंत्री हैं? उत्तराखंड के। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, यानी सही आंसर हो गया इसका ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट सवाल को करते हैं। नेक्स्ट सवाल में पूछा गया आपसे N A C L O निम्नलिखित में से किसका आणविक सूत्र है? ये सवाल अच्छा है। N A C L O किसका सूत्र है ये बताएं। तो याद रखें लिक्विड ब्लीच या ब्लीच जिसको आप कहते हैं, ब्लीच का फार्मूला होता है N A C L O. Liquid bleach का फार्मूला किसका, कौन है, क्या है? N A C L O, यानी तरल ब्लीच का ये है फार्मूला। नेक्स्ट सवाल, इतना तो कम से कम आप याद रखते होंगे सब चीज़ों के फार्मूले वगैरह। अगले सवाल है, निम्नलिखित में से कौन गंगा की सहायक नदी नहीं है? गंगा की सहायक कौन सी नदी नहीं है ये बताना है। आपको पता है गंगा की सहायक कोसी भी है, गंगा की सहायक नदी कोसी है, गंडक है, यमुना है, लेकिन ब्यास नदी जो है वो गंगा की सहायक नदी नहीं है। यानी सही आंसर क्या हो गया इसमें? सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर तीन, ब्यास नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है। नेक्स्ट सवाल, इसको थोड़ा मैं मिटा दूं। तो नेक्स्ट सवाल है हमारा ये, बैरोमीटर में पारे को पानी के मुकाबले प्राथमिकता दी जाती है क्यों? सिंपल पूछा है कि बैरोमीटर में जो पारा है उसको क्यों लगाया जाता है? तो याद रखें क्योंकि पारा का घनत्व घनत्व बहुत अधिक होता है और दबाव, वाष्प दबाव भी कम होता है, तो यानी इस पे दबाव कम पड़ता है क्योंकि इसका घनत्व ज़्यादा होता है, इसीलिए बैरोमीटर को पानी के मुकाबले प्राथमिकता दी जाती है, यानी ऑप्शन नंबर हो गया टू। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में पूछा गया आपसे, मंगल, बुध, शुक्र और पृथ्वी ग्रह कहलाते हैं। कैसे ग्रह कहलाते हैं? आंतरिक, करीबी, गैस जायंट या गैस दानव या आउटर ग्रह। तो याद रखें कि मंगल, बुध, शुक्र और पृथ्वी को आउटर ग्रह कहा जाता है। आउटर ग्रह यानी कि ऑप्शन नंबर फोर। इसको देखें आप, इस फिगर को जब देखेंगे आप तो देखेंगे कि ये है सूर्य, ये सूर्य है, सूर्य के बाद बुध, मंगल, पृथ्वी, सॉरी ये बुध, ये है बुध के बाद शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये ये जो आगे के चार ग्रह हैं, चार, ये आगे के पृथ्वी तक, ये ग्रह कहलाते हैं आउटर। आउटर मतलब बाहर की ओर। और ये, ये वाले ग्रह जो हैं बचे हुए, जो बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये चार ग्रह जो बचे हुए हैं, इनको कहा जाता है बाह्य ग्रह। पहले के चारों को आंतरिक, ये आउटर यानी बाह्य ग्रह, और इनको कहा जाता है आंतरिक ग्रह। ध्यान रखना, पहले बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, यह है बुध, शुक्र, पृथ्वी, फिर उसके बाद मंगल, फिर जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। याद रखना सबसे पहले कि जो शुरू के चार ग्रह हैं इनको आउटर ग्रह कहा जाता है, और अंदर जो बाद के चार ग्रह हैं इनको आंतरिक ग्रह कहा जाता है। तो यही उस सवाल में पूछा गया था आपसे, तो इसको ध्यान रखना अच्छे से। नेक्स्ट सवाल की ओर आते हैं, पहले इसको मिटा दूं। तो नेक्स्ट सवाल में आपसे पूछा गया, विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी का ट्वेल्व, बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है ये बताना है। थायमिन, राइबोफ्लेविन, कोला, कोबा, साइनोकोबालामिन, पूरा नाम लिखा नहीं, और नियासिन। तो बताएं कि जो विटामिन ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ट्वेल्व का रासायनिक नाम है साइनोकोबाला, कोबालामिन, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो गया इसका सही? ऑप्शन नंबर थ्री है इसका सही आंसर। कुछ नाम याद रखें, थायमिन विटामिन बी वन का नाम है, राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का नाम है, नियासिन विटामिन बी थ्री का नाम है, ascorbic acid B vitamin B C का नाम है, कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का नाम है, टोकोफेरॉल विटामिन ई का नाम है, और फाइलोक्विनोन विटामिन के का नाम है। और विटामिन ट्वेल्व का नाम मैंने बता ही दिया है, साइनोकोबालामिन है। तो इतनी बात को आप ध्यान रखेंगे कम से कम। नेक्स्ट सवाल, ये सार्क में कितने देश हैं ये बताना है। सार्क में, सार्क के सदस्य देखो की संख्या कितनी है ये बताएं आप। तो सार्क के सदस्य देखो की संख्या कितनी है? आठ। ऑप्शन नंबर क्या हो गया इसका सही? आठ। चलो आप मुझे कमेंट में बताओ ब्रिक्स देशों की संख्या कितनी है, ब्रिक्स देशों की संख्या कितनी है ये बताएंगे आप। सार्क सदस्यों की संख्या कितनी है? आठ। इतनी बात को ध्यान रखिए कि सार्क के सदस्यों की संख्या होती है आठ, यानी कि ऑप्शन नंबर हो गया। कुछ बातें और देख लें इसके बारे में, जैसे कि सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है? तो सार्क का फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. सबसे पहले तो फुल फॉर्म याद रखें, फिर याद रखें इसकी स्थापना आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को ढाका में हुई थी। ढाका में इसकी स्थापना हुई थी।
और ये आप याद रखें कि देखो इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय है, सचिवालय मुख्यालय है काठमांडू, नेपाल के अंदर। कौन-कौन से देश आते हैं ये जरूर देख लें। तो वो देश हैं आपके सार्क में शामिल अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो ये आठ देश हैं जो किसके अंदर आते हैं, सार्क के अंदर। तो इन बातों को खूब अच्छे से ध्यान रखें, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, ये सभी देश आते हैं किसके अंदर, सार्क। सवाल, एक खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी कौन होता है, ये बताएं, शाकाहारी कौन होता है, श्रृंखला के अंदर शाकाहारी कौन होता है। तो याद रखें प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी होते हैं, यानी सही आंसर कौन क्या हो गया इसका, टू। चित्र को आप ध्यान से देखें, चित्र को आप ध्यान से देखें, देखिए तो आप समझ पाएंगे। देखो ये घास है और इस ये घास है प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर मतलब उत्पादक। जब इस और इसको खाना कहाँ से मिलता है, सूर्य और पानी से। घास को अगर टिड्डा खाएगा, टिड्डा, तो टिड्डे को मेढक खाता है, यानी प्राथमिक उपभोक्ता कौन हो गया, टिड्डा, यानी टिड्डा हो गया प्राथमिक उपभोक्ता। और टिड्डा क्या होगा, हमेशा शाकाहारी होगा। टिड्डे को खा जाएगा मेंढक, तो मेढक हो जाएगा सेकेंडरी उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता। और अगर मेढक को सांप खा जाएगा तो ये हो जाएगा टर्सरी कंज्यूमर, यानी तृतीयक उपभोक्ता। और सांप को भी खा सकता, खा जाएगा अगर चील खा जाए, हॉक, तो इसको हम कहते हैं फाइनल कंज्यूमर कहते हैं। और ये जब ये मर जाएगा, ये यानी कि हॉक या चील मर जाएगा, तो उसके बाद ये डिकम्पोज हो जाएगा, सड़ जाएगा, बाज सड़ेगा। और जब सड़ जाएगा तो ये आगे इसी का सड़ा हुआ शरीर कवक वगैरह के रूप में पैदा होगा, तो इसको कहेंगे डीकम्पोजर, डिकम्पोजर कहते हैं। तो इस तरह से चलता है, याद रखना, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और फाइनल उपभोक्ता क्या होते हैं, इनको याद रखें। तो टिड्डा किसमें आता है, प्राथमिक उपभोक्ता में, मेढक किसमें आता है, द्वितीयक उपभोक्ता में, और सांप किसमें आता है, तृतीयक उपभोक्ता में। उम्मीद है समझ पाए होंगे अच्छे से। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में आपसे पूछा गया है, एंथोनी हॉपकिंस ने तिरानबे अकादमी पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता। उन्होंने किस फिल्म में अभिनय के लिए यह पुरस्कार जीता था? एंथोनी हॉपकिंस ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार कौन सी फिल्म के लिए जीता है, ये आपको बताना है। तो आपको पता ही होगा, आसान सवाल है। एंथोनी हॉपकिंस को द फादर मूवी के लिए कौन सा पुरस्कार मिला है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला था।
बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है ये, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में है? कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में है ये बताएं। तो आपको पता होगा कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, ये है छत्तीसगढ़ के अंदर। यानी सही आंसर क्या हो गया? ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान पाया जाता है छत्तीसगढ़ के अंदर। ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान है गुजरात के अंदर। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। मौलिंग राष्ट्रीय उद्यान है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। नामेरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? असम में। डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान असम के अंदर है। राजीव गांधी ओरांग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? असम के अंदर। मानस राष्ट्रीय उद्यान भी असम में है। काजीरंगा असम के अंदर है। गुरु घासीदास या संजय दुबरी जिसको कहते हैं, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ के। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में। तो कम से कम इतने को आप याद रखें। जितना ज़्यादा आप रिवाइज करेंगे उतना ज़्यादा आप देखेंगे कि आपकी सफलता आपके करीब नजर आएगी। नेक्स्ट सवाल में पूछा गया है आपसे कि ये बताएं, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत राज्य की विधायिका के कार्यकाल से संबंधित है? राज्य की विधायिका के कार्यकाल से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है ये बताना है आपको। तो राज्य की विधायिका के विषय में लिखा गया है अनुच्छेद 172 में। राज्य की विधायिका के कार्यकाल के बारे में जानकारी दी गई है अनुच्छेद 172 में, यानी ऑप्शन नंबर हो गया इसका वन। नेक्स्ट सवाल है हमारा, एड्स रोग से प्रभावित होने वाला अंग तंत्र कौन सा है? एड्स रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है ये बताना है। तो याद रखें एड्स रोग से शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र प्रभावित होता है, यानी ऑप्शन नंबर फोर, शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र प्रभावित करता है एड्स रोग। क्या आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि एड्स कौन से, पहले तो ये बताएं एड्स वायरस से होता है या विषाणु से? अगर वायरस से होता है तो एड्स कौन से वायरस से होता है उसका नाम लिख के मुझे कमेंट में बताएं। नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। अगले सवाल में पूछा उसने, रबर र, रबर अनुसंधान संस्थान द्वारा विकसित दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित यानी कि genetically modified genetically modified rubber संयंत्र निम्नलिखित में से किस राज्य में लगाया गया? यानी जेनेटिकली जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर का पौधा कौन से राज्य में लगाया गया है ये बताना है आपको। तो याद रखें, आपको पता ही है रबर कहाँ पे लगाया गया है, असम के अंदर। असम में पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर का पौधा लगाया गया है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, नेक्स्ट सवाल में उसने पूछा है, Indians a brief history of civilization पुस्तक के लेखक कौन है? Indian a brief history of a civilization पुस्तक के लेखक कौन है, ये बताएं आप। तो इस पुस्तक के लेखक हैं नमित अरोड़ा, यानी ऑप्शन नंबर फोर। नमित अरोड़ा ने पुस्तक लिखी Indians a brief history of civilization. इस पुस्तक को लिखा किसने है? नमित अरोड़ा ने, यानी इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट सवाल में पूछा गया है, जब यूरेनियम के नाभिक को न्यूट्रॉन के साथ बमबारी की जाती है, जब यूरेनियम न्यूट्रॉन के साथ बमबारी की जाती है तो यह लगभग दो बड़े भार में टूट जाता है। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? यानी जब यूरेनियम पर नाभिक के न्यूट्रॉनों को बमबारी से तोड़ा जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो आपको पता ही है, इसे कहा जाता है नाभिकीय विखंडन। नाभिकीय विखंडन कहते हैं जब न्यूट्रॉन को बमबारी की जाती है, यानी ऑप्शन नंबर हो गया थ्री इसका सही आंसर। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में पूछा गया है, बुद्ध चरित के लेखक कौन है? बुद्ध चरित पुस्तक के लेखक कौन है, ये बताएं हैं। कमेंट में लिख दीजिए फटाक से इसका आंसर, ये आपका होमवर्क है। बुद्ध चरित पुस्तक के लेखक कौन है, कमेंट करिए फटाक से, इसको कमेंट करिए। और अगर चैनल को लाइक्स नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। आगे सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट सवाल में उसने कहा है, वे तत्व जिनका परमाणु भार समान लेकिन परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? वो तत्व, वे परमाणु जिनका क्या परमाणु भार तो समान हो लेकिन परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न हो, परमाणु भार समान है तो वो होगा समभारिक। जिनका परमाणु भार, भार समान होता है उन्हें क्या कहा जाता है? समभारिक, यानी इसका सही आंसर होता है ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट सवाल है हमारा। नेक्स्ट सवाल में कहा है, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में कौन श्रमिक आंदोलन से जुड़े थे? यानी श्रम आंदोलन से कौन सा भारत का राष्ट्रपति जुड़ा हुआ था? ये आपके लिए थोड़ा कठिन हो सकता है क्योंकि ऐसे सवाल थोड़ा सा डीप हिस्ट्री की जानकारी मांगते हैं। तो याद रखें, भारत में श्रमिक आंदोलन से जुड़े हुए जो राष्ट्रपति थे वे थे बीवी गिरी। बीवी गिरी, बीबी गिरी जो थे वो भारत में श्रमिक आंदोलन से जुड़े हुए थे। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। एक बल 50 ग्राम द्रव्यमान के पिंड पर कार्य करने पर 10 सेंटीमीटर प्रति सेकंड का त्वरण उत्पन्न करता है। पिंड पर कार्य करने वाले बल को ज्ञात करना है। क्या आप बता सकते हैं बल कितना होगा? तो बल बराबर होता है F बराबर M A. M कितना है? पचास ग्राम। इसको किलोग्राम में बनाएंगे, एक हज़ार से दे लेना भाग, मल्टीप्लाई ए का मान है दस मीटर में बनाने के लिए, इसको भी सौ से कर दें भाग। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके बताएं आंसर कितना आएगा, तो सॉल्व करने पर यह आंसर मिलेगा आपको, हम्म, फाइव है ऊपर पाँच ही बचेगा, तो five into ten to the power minus three newton. ये हो गया इसका सही आंसर। उम्मीद है समझ पाए होंगे आप। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट सवाल में पूछा गया है, थोड़ा सा मिटा दूं। नेक्स्ट सवाल में उसने पूछा है global cyber security index, global cyber security index में इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया गया है, ये बताएं। ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया गया है, ये बताना है आपको। तो ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स जारी किया गया है अंतर्राष्ट्रीय दूर संचार संघ द्वारा, यानी इसका सही आंसर क्या होता है, ऑप्शन इसका सही हो गया option number three. Option number three global cyber security index जारी करता है। नेक्स्ट सवाल, ये शिशुओं के जरठ रस से उत्पन्न रेनिन किस क्या कार्य करता है, रेनिन का क्या काम है ये बताएं आप। रेनिन क्या करता है, तो रेनिन का काम होता है प्रोटीन का पाचन करना। रेनिन का क्या, रेनिन एक एंजाइम है और रेनिन का काम क्या है, प्रोटीन का पाचन करना। ये सही आंसर हो गया इसका, यानी ऑप्शन नंबर हो गया टू। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में पूछा गया है निम्नलिखित में से किस भारतीय महिला शतरंज खिलाड़ी ने BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार जीता है? BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार निम्नलिखित में से किसने जीता है, ये बताना आपको। करंट अफेयर्स का सवाल है और इतनी आपकी जिम्मेदारी होती है कि आपकी तैयारी हो चुकी है और बस आप लास्ट स्टेज पर हैं तैयारी के, तो मुझे बताएं कि सही आंसर क्या होगा। BBC sports person of the year किसे चुना गया है, इन चार ऑप्शन में कमेंट करके तुरंत बताएं। आप कमेंट करेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में, सभी का नाम मैं अगले वीडियो में ऐड करूंगा, जिन जिन ने जो जो सही आंसर इसका देगा। नेक्स्ट सवाल, यदि तनु सल्फ्यूरिक अम्ल को जिंक में मिला दिया जाए, ग्रेन्युलर जिंक में मिला दिया जाए तो कौन सी गैस बनेगी? याद रखें जब भी अम्ल में, अम्ल में हम कुछ भी मिलाते हैं तो अम्ल में कम से वो गैस निकलने वाली होती है हाइड्रोजन गैस, क्योंकि अम्ल से कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन। तो इसका सही आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन गैस। अम्ल कौन सी निकलती है गैस, हाइड्रोजन। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल ये रहा, जंगल में जंग लगने से बचाने के लिए स्टील या लोहे पर सुरक्षात्मक लेप लगाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ये बताना है आपको। जंग लगने से लिए लगा लगने से बचाने के लिए अगर कोई चीज़ लोहे पर सुरक्षात्मक लेप चढ़ाया जाए तो इसको क्या कहते हैं? तो आपको पता है जंग लगने के लिए उस पर हम चढ़ाते हैं जिंक की परत, इसीलिए इसको क्या कहते हैं? गैल्वनीकरण। ऑप्शन नंबर इसका वन हो गया सही आंसर। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल है, एक गेंद को लंबवत रूप से ऊपर की ओर फेंकने पर यह अधिकतम 80 मीटर की ऊंचाई प्राप्त करती है। गेंद का प्रारंभिक वेग बताएं। ये आपको लगाना है। न्यूमेरिकल की बहुत तैयारी रखें, आपको बहुत काम आएगा न्यूमेरिकल। चलिए इसको हल करके आप उसमें लिखिए कमेंट में, मैं आपको बताता हूं कैसे लगेगा। ये आपकी जिम्मेदारी है कि अगर मैंने कहा तो आप उसको कमेंट में लिखें। तो देखो ये कौन से फार्मूले से लगेगा, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. इस फार्मूले से इसका प्रारंभिक वेग यानी यू ज्ञात करिए। समझ गए? चार ऑप्शन के जल्दी से कॉपी उठाइए और उसमें लिख के बताइए ऑप्शन में कि इसका सही आंसर। अगर आप इतना नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब फिर आप मेहनत करने को तैयार नहीं है। तो इसमें ये इसको लगाइए और लगा के बताएं मुझे कमेंट में कि इसका सही आंसर क्या होगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा अगला सवाल है, कालाहारी मरुस्थल किस देश के अंदर है? कालाहारी मरुस्थल किस देश में है ये बताना है। कालाहारी मरुस्थल कहाँ पाया जाता है? बिल्कुल आसान सवाल है। कालाहारी मरुस्थल स्थित है दक्षिण अफ्रीका के अंदर, यानी सही आंसर क्या हो गया इसका? ऑप्शन नंबर वन। कालाहारी मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? दक्षिण अफ्रीका के अंदर स्थित है। ये इसका सही आंसर हो गया। अब हम आज का अंतिम सवाल करेंगे। ये है हमारा आज का अंतिम सवाल। उम्मीद है कि आपको मदद मिल रही है, और क्योंकि अभी चैनल बड़ा नहीं हो पाया तो बहुत सारी ऐसी सुविधाएं हैं जो पढ़ाने के लिए नहीं मिल पाती हैं, और कुछ इंस्ट्रूमेंट भी अभी बाकी हैं, तो जैसे सब कुछ आ जाएगा तो और अच्छे वीडियो बनाऊंगा। उम्मीद है कि अगर आप पढ़ने वाले हैं तो पूरी कोशिश करते होंगे अपने समय को सही से इस्तेमाल करने में। यह आपका अंतिम सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस एक प्रमुख ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ये बताना है आपको। तो कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसका सही आंसर है option number three, carbon monoxide एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, परंतु कार्बन मोनोऑक्साइड गैस एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो ये रहे आज आपके पचास सवाल। मैंने उम्मीद और काफ़ी अच्छी कोशिश की है और यही उम्मीद करता हूं कि आपको हेल्प मिलेगी। और आप चैनल को शेयर जरूर करा करेंगे, शेयर करेंगे तो चैनल बढ़ेगा और चैनल बढ़ेगा तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहेगा।
तो आज का लेक्चर यही समाप्त करते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।